हेलो दोस्तों किसी भी मार्केट प्लेस में एक परफेक्ट एड केंपेंड क्रियेट करना काफी चैलेंजिंग टास्क है एक्चुल में बहुत सारे सेलर्स को लॉस होता है जब वो अपना पहला केंपेंड क्रियेट करते है अब यह लॉस होता क्यों है तो देखिए एक बहुत सारे ऐसे टर्मिनोलोजी होती है एड रिलेटेड टर्मिनोलोजी जो कि सेलर्स को एक्चुल में पता ही नहीं होती है जैसे कि जो भी नए seller होते होंगे या फिर बहुत सारे ऐसे seller है जिनको exact match क्या होता है नहीं पता होगा negative keywords क्या है वो नहीं पता होगा उसके बाद bid, budget तो कुछ ऐसे words होते है जिनका की explanation उनके पास नहीं होता है जिसका की understanding उसके पास नहीं होता है बट फिर भी वो अपना campaign create कर देते है इस hope में के मुझे ज़्यादा से ज़्यादा sale मिलेगा बट actual में नहीं मिलता है आपको 101% loss ही होगा तो जो ad campaign से related पूरा का पूरा जो terminology है उसको समझना ही काफी difficult task है काफी challenging task है और ये एक बड़ी problem है जिसकी वज़े से बहुत सारे sellers actual में अपना जो ad campaign है वो create नहीं कर पाते है जिससे कि उनके product का advertisement नहीं होता है तो ये बड़ी problem है और इसका solution flip card के पास है flip card आपको सब कुछ ready made करके देता है आपको सब कुछ provide करता है यानि आप कुछ click करके अपना ad campaign create कर सकते हो आपको कुछ भी जो ये सब डालने का जो भी phrase word हो गया negative keywords हो गया budget, bid, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है आपको कुछ click करना है और अपना ad campaign चालू कर देना है देखिए ये एक simple process है आपको अपने simply flip card seller dashboard पे जाना होगा इसके लिए हम चलते है एक live demo में और मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आपको कुछी click में ये advertisement create करना है जिससे कि आपके products ज्यादा से ज्यादा sale हो सके आपको जाना है अपने seller dashboard में यहाँ पे आपको growth के tab के अंदर flip card promotions करके एक tab मिलेगा इस पे आपको click कर देना है जैसे आप इस पे click करोगे एक नए page पर आपको ये लेके जाएगा यहाँ पे आप जैसे नीचे scroll करोगे आपको काफी सारे offers मिलेंगे इसको मैं आपको detail में बताऊँगा बट पहले flip card promotions के नीचे कुछ tab दे रखे यहाँ पे 8 recommend यानी total 8 recommended offers है flip card के दुवरा आपको उसके बाद all live offers यानी कि flip card के पास total कित्ते offers है opted here यानी आपने कित्ते opt in कर रखे है opted out यानी आपने पहले opt in कर रखे थे बट अभी आपने उनको निकाल दिया और expired का मतलब होता है कि flip card कुछ promotion चला रहा था जो कि अब expired हो गए है अब हम total यह जो detail दे रखे हैं इनको हम एक बार check करते हैं अगर आप एक नए seller हो तो flip card recommended offers है उसी की तरब जाए आपको simply नीचे जाना है यानि आपकी जो product की category है उसी हिसाब से flip card आपको recommendation दे देगा अगर आप beauty category में deal कर रहे हो तो आपको beauty category से related आपको offers मिलेंगे यह simply जैसे bed sheet और apparel related category है तो यहाँ पे आपको इसी तरब के offer दिखेंगे यानि अलग-अलग category में आपको अलग-अलग offers दिखेंगे तो पहला जैसे दे रखा है कि extra 19% offer on furnishing उसके बाद furnishing at $199, bed sheet at $3.99 तो अगर कोई भी offer आपको जैसे उसका detail देखना है तो simply आपको किसी भी offer के नीचे जाना है और offer details पे click कर देना है जैसे आप click करोगे आपको एक नए page पर लेकर जाए अब देखिए यहाँ पर bed sheet at just $3.99 यह देखिए देखिए एक तरह का जो flat rate है वो दिया हुआ है तो यहनि customer को 339 में मिलेगा वो product चाए आपका उसका MRP कित्ता भी है नीचे आप देखोगे 5 listings are eligible for this promotion आपको जानना है कौन कौन सी listing है तो आप यहाँ से download eligible listing ID करके यह file download कर सकते है अब यहाँ पे नीचे दे रखा है opt in all eligible listing या तो आप सभी की सभी जो भी eligible listing है उनको opt in कर सकते हो या फिर यहाँ पे second option दे रखा है partially opt in यानि आप एक या दो या तीन जो आपके हिसाब से वो आप उन listing पे यह offer run कर सकते हो उसके लिए आपको यहाँ से यह जो sample CSV file है इसको download करना पड़ेगा इसमें जो necessary detail है वो डालने के बाद इसको upload करना पड़ेगा नीचे आप देखोगे आपका जो flip card पे discount है वो किस तरह से दिखेगा तो देखिए MRP usual price total discount और price to the customer इस तरह से दिखेगा अब देखिए यह एक बार मैं आपको वापस से समझा देता हूँ आपका MRP 561 है आप usual price 510 में बेचते हैं आपको अभी 171 रूपीस discount देना पड़ेगा और फिर customer जो है वो 339 रूपीस देगा यानि पहले आप 510 में बेचते थे अब आपको 339 में बेचना था यह simple सा यह table बना हुआ है और यह आपको explain कर रहा है कि आपको अभी customer को 339 में देना पड़ेगा अगर आप satisfied हो इससे तो आपको simply I agree to terms and condition of flip card करना है और उसके बाद आपको opt in पे click कर देना है जैसे ही आप opt in पे click करो गए यह basically आपका successful हो जाएगा कि इस जो promotion है इसमें आपने participate कर दिया ह अगर आपको opt out करना है तो simply यहाँ से इसको opt out करके इसको बंद कर दीजिए तो यह आपका बंद हो जाएगा अब देखिए जो all live offers है यह काफी important है यहाँ पे आपको सभी के सभी live offers दिखेंगे और जो upcoming है वो भी दिखेंगे जैसे आप simply आपको अगर select करना है offer status ongoing offer type यहाँ आपको इख यह बेखिए आफ काफी सारे option मिलेंगे आपको इख यूजवल प्राइस डिस्काउंट लिस्टिंग पर डिसकाउट देना है शिपिश पर डिसकाऊंट देना कोई भी दे सकते हो simply जैसे मैं suggest YT कोई भी मैं टार्गेटिंग ले सकता हूं इसमें से कोई भी सेठ कर सकते हो, occasion के जिसाब से, categories के जिसाब से भी आप select कर सकते हो, तो जैसी आप इस पे apply कर रहे हो, तो आपको वो सभी offers दिख जाएंगे, जो अभी live है, जो आपने यहां से selection किया, जैसे ongoing usual price का, तो इस तरह से आपको यह offer detail दिख जाएगी, आपको simply फिर इसके अंदर जाके इस बनाता है, अगर आपको next time flip card पे कोई भी advertisement run करना है, तो आप यहां से ही कीजिए, इसमें सबसे बड़ा benefit यह है, कि आपको काफी अच्छा कासा sale मिलेगा, और अगर आप एक नए seller हो, तो आपके लिए यह काफी helpful भी रहेगा, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीजे हैं, जो आप एक normal advertisement create करने जाओगे, तब आपको नहीं पता होगी, और उसमें आपको loss हो सकता है, बट यहां पे आपको काफी अच्छी जो offers है, वो rediment मिलेंगे, और आपको तगडा sale भी मिलेगा, I hope यह वीडियो आपके business में कुछ value add करेगा, आज के लिए इतना ही, thanks for watching.